Welcome to the Stylish Coder. उम्मीद है कि आप सब बढ़िया होंगे। आज का हमारे पास क्वेश्चन है equal row and column pairs, एक LeetCode का Medium level का ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन के अंदर हमारे पास में एन क्रॉस एन की इंटीजर Matrix गिवन होगी ग्रिड करके। हमको लाइक इसके अंदर बताना क्या है, हमारे पास में नंबर ऑफ पेयर्स मीन्स कि हमारे पास में जो रो है लाइक वैसा का वैसा कॉलम है क्या नहीं, अगर है तो हमको लाइक उसका जो काउंट बताना है कि मतलब कितने कितने रोज एंड कॉलम्स उसको सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो लाइक अगर अपन इसको समझे एग्जांपल के थ्रू कि मीन्स हमारे पास में एन क्रॉस एन की Matrix दे रखी है, ठीक है, थ्री टू वन वाली हो गई। तो मीन्स ये वाली जो रो है थ्री टू वन वाली, इस रो को अपन कंपेयर कर रहे होंगे किससे, इसके फर्स्ट कॉलम से, सेकंड कॉलम से एंड थर्ड कॉलम से, ठीक है। अगर हमारी रो लाइक थ्री यहाँ से थ्री से चालू हुई, ठीक है, फिर इसके बाद जो इसका सेकंड नंबर टू है, ठीक है, ये टू नंबर मेरे पास में यहाँ पे टू लिखा होता तो मीन्स ये दोनों मैच कर गए। उसके बाद वन है तो यहाँ पे अगर वन होता तो मेरी लाइक ये रो मैच कर गई होती, तो मीन्स मैं इसको वन बोल देता। फिर मेरे पास में लाइक थ्री टू वन वाली रो ये वाली मैच कर जाती तो मैं इसको प्लस से इंक्रीज़ कर दूंगा। लाइक ऐसे ऐसे मुझे इसको करना है, ठीक है। तो लाइक अगर क्वेश्चन की बात करते हैं, हमको करना क्या, हमको बेसिकली ये करना है जो हमारे पास में गिवन रोज है, ठीक है, हमारे पास जो Matrix है, हमको फर्स्ट इस रो को लेना है, then इसको इसके जितने कॉलम्स है उन सबसे कंपेयर करना है, मीन्स इन सबसे इसको कंपेयर करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद हम नेक्स्ट रो पे जाएंगे, ठीक है, इस रो पे गए, फिर हमको इसको, इसको और इन तीनों कॉलम्स को अपने को कंपेयर करना है। फिर इस लास्ट वाली रो पे गए, फिर हमको इन सारे कॉलम्स को कंपेयर करना है और देखना है कि हमारे पास जो कॉलम और रो वो सेम है या नहीं है, ठीक है। तो अब बात करते हैं कि लाइक ये जो एग्जांपल हमारे पास में गिवन है, इस एग्जांपल में क्या हो रहा है, मीन्स ये देखो मेरे पास में ये रो है, फर्स्ट स्टार्ट होती है थ्री से, ठीक है, जीरो जीरो मिल गया, मतलब अगर इस रो को मैं ऐसे लेता हूँ या ऐसे लेता हूँ तो थ्री तो आना ही है, स्टार्टिंग में आया। फिर मैंने सेकंड को देखा टू एंड वन, क्या मैच कर रहे हैं, नहीं कर रहे, नहीं कर रहे। फिर अगर मैं इस रो को किसी दूसरे कॉलम के साथ कंपेयर करूँ तो क्या कंपेयर कर पा रहा हूँ, नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि थ्री किसी में स्टार्टिंग में है नहीं। उसके बाद मैंने इस वन को सिलेक्ट किया, ठीक है, इस वन को देखो क्या वन मेरे पास कहाँ पे, यहाँ मिला मुझे वन, ठीक है। अब इस वन के बाद मुझे क्या चाहिए, लाइक अगर रो वाइज जाऊँ तो यहाँ पे सेवन सेवन आना चाहिए और यहाँ पे सिक्स आ रहा है, बट दोनों मैच नहीं कर रहे, नहीं कर रहे। फिर मैं जाता हूँ इस रो, लास्ट वाली रो के पास, इसमें क्या है टू, ठीक है, ये टू का है मेरे पास में, ये रहा टू, ठीक है, टू टू मैच किया। फिर नेक्स्ट एलिमेंट क्या है इसके अंदर, रो के अंदर सेवन है, इस कॉलम में क्या है सेवन है, मैच किया, हाँ किया मैच। फिर मैं इस नेक्स्ट पे आया, यहाँ पे क्या है सेवन है और यहाँ पे क्या है सेवन, तो मीन्स मेरी ये रो और ये कॉलम ये दोनों मैच कर रहा है, इसके अलावा कुछ भी मैच नहीं कर रहा, तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा वन, ठीक है। तो गाइस उम्मीद है कि आपको एग्जाम्पल के थ्रू इस क्वेश्चन को बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि इस क्वेश्चन में अपने को करना क्या है। इसकी सॉल्यूशन अप्रोच की बात करते हैं तो सॉल्यूशन अप्रोच हमारी क्या हो रही होगी, तो लाइक हम फर्स्ट में कर क्या रहे होंगे, हम फर्स्ट में हमने इस एलिमेंट को लाइक इस रो में अपने को चलना है, ठीक है, अपने को इस रो को अपन ने सिलेक्ट किया, ठीक है, और फिर अपने को क्या करना है, अपने को लाइक इस कॉलम वाइज को हर कॉलम को सिलेक्ट करना। मीन्स मैंने फर्स्ट रो को सिलेक्ट किया है, आर वन को मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया, ठीक है। आर वन को सिलेक्ट करने के बाद मैं इसको कंपेयर कर रहा हूँ किससे, मैं इसको कंपेयर करूँगा अपने कॉलम वन से, ठीक है। कॉलम वन से कंपेयर करने के बाद मैं इसको कंपेयर करूँगा कॉलम टू से, ठीक है। कॉलम टू से करूँगा, फिर कॉलम थ्री से करूँगा, ऐसे ऐसे मैं इसको करता जाऊँगा। तो मीन्स मैं क्या कर सकता हूँ, मैं पहले एक फोर लूप लगाऊँ, ठीक है। फोर लूप किसके लिए, मेरी रोज के लिए रो मैं सिलेक्ट करूँ, ठीक है। उसके बाद मेरे को एक सेकेंड लूप सेकेंड लूप लगाना होगा कि वो किसके लिए, वो मेरे कॉलम्स के लिए, मतलब इस रो को मुझे कंपेयर करना है कॉलम से, ठीक है। फिर उसके बाद एक लूप और लगेगा जिसके अंदर मैं अपनी वैल्यूज़ को कंपेयर करता रहूँगा, ठीक है। तो काफ़ी सिंपल सा होने वाला है, तो लाइक अपन इसको कर लेते हैं। और जब मेरे पास में लाइक मैंने कॉलम एंड रो की वैल्यू को मैच करूँगा, अगर वो मैच करती है तो ठीक है मैं नेक्स्ट पे जाऊँगा, अगर मैच नहीं करता है तो मैं लाइक उसको ब्रेक करके दूसरी रो को चेक करूँगा। तो वो कैसे कर रहे होंगे, लाइक फर्स्ट में मैं इसको क्लियर करता हूँ, इधर आए, ठीक है। तो कोड में अपने को क्या चाहिए, अपने को फर्स्ट अपन ने यहाँ पे एक फोर लूप लगाया, ठीक है, फोर लूप लगाना है, ये फोर लूप, तो I N T I equal to zero, I tends to मेरा कहाँ तक जाएगा, ग्रिड की लेंथ तक। तो मैं यहाँ पे पहले एक वेरिएबल बना लेता हूँ लेंथ के लिए, तो I N T N is equal to हो जाएगा मेरा ग्रिड डॉट लेंथ, ठीक है। इसके अलावा I N T answer भी अपने को चाहिएगा, ठीक है। इनिशियली इसको अपन ज़ीरो रखते हैं, ठीक है, हो गया। तो अब आते हैं वापस लूप पे, ये यहाँ पे अपन ने एन दिया इसको, ठीक है, एन तक चलना है इसको, ठीक है। अपन ने यहाँ पे आई प्लस प्लस कर दिया। अब इसके बाद हमको क्या करना है, हमको एक लूप और लगाना है किसके लिए, कॉलम के लिए। तो अपन ने एक लूप और लगाया, I N T J equal to zero, ठीक है। जे टेंस टू कहाँ तक जाएगा, ये भी मेरा एन तक जाएगा और जे मेरा प्लस प्लस होता जाएगा, ठीक है। अब इसके अंदर हमारे पास में क्या हुआ, हमने कॉलम एंड रो को तो पिक कर लिया, अब अपने को वन वन वैल्यू को चेक करना है, ठीक है। अगर वो मैच करते हैं तो रखना है, मैच करते हैं तो अपने को आगे पे जाना है, नहीं करते तो ब्रेक कर देना है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे एक वेरिएबल बना लेता हूँ बुलियन करके, ठीक है। इसको मैं बोलता हूँ कि मैच किया, तो इसको इनिशियली अपन रख देते हैं ट्रू, ठीक है। अब यहाँ पे अपन एक और फोर लूप लगाते हैं, ठीक है। I N T अपन ने आई जे तो ले लिया, अपन इसको इंडेक्स ले लेते हैं, ठीक है, index is equal to zero. अब जो मेरा ये इंडेक्स होगा ये कहाँ तक जा रहा होगा, ये भी मेरा एन तक जाएगा, ठीक है। और मेरा ये जो इंडेक्स है ये भी मेरा प्लस प्लस होता जाएगा, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारी लूप की बात। अब इसके अंदर अपन करेंगे क्या, अपन इसमें चेक करेंगे कि इफ़ जो मेरे पास में लाइक जो मेरी ग्रिड है, ठीक है, इसका आई और इंडेक्स, ठीक है, और डज अगर ये इक्वल नहीं करता है किससे, ग्रिड और मेरे इंडेक्स, और यहाँ पे आ जाएगा जे। अगर ये मेरा इससे इक्वल नहीं करता तो मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, पहले तो मैच को मुझे क्या करना होगा, फॉल्स करना होगा, कर दिया फॉल्स, ठीक है। मेरी वैल्यू मैच नहीं करी तो फॉल्स किया मैंने इसको। देन उसके बाद मुझे क्या करना है, मुझे नेक्स्ट एलिमेंट को तो चेक करना नहीं, तो मैं यहाँ से क्या कर देता हूँ, ब्रेक करवा देता हूँ इसको, ठीक है भाई हो गया तेरा काम, अब नेक्स्ट वैल्यू को देखेंगे अपन, ठीक है। ये लूप मेरा खत्म होता है। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, अपने आंसर को अपडेट कर देता हूँ कि भाई आंसर अगर तेरे को प्लस इक्वल टू अगर हमारा जो मैच है अगर ये मिलता है तुझे ट्रू मिले तो इसमें वन ऐड करना, अदरवाइज इसको ज़ीरो रखना, ठीक है। और इन द लास्ट जब ये दोनों फॉर लूप अपने ख़त्म हो जाएंगे उसके बाद अपन यहाँ से रिटर्न कर देंगे किसको, आंसर को, ठीक है। तो लाइक अपन इसको एक बार रन करके देखते हैं कि सिंटेक्स एरर तो नहीं करी अपन ने। तो यहाँ पे हमारे दोनों के सक्सेसफुल रन हो गए, इसको कर देते सबमिट। तो आज का कोड भी हमारा सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है। तो बात करते हैं इसकी टाइम एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की। तो हमारे इस कोड के अंदर देखते हैं अपन, तो अपन ने करा कि अपन ने यहाँ पे एक लूप लगाया जो अपने रो को चेक करता है, फिर उसके बाद अपना एक और लूप है जो हमारे कॉलम्स को चेक करता है, फिर उसके बाद अपन ने एक लूप और लगाया जो अपना क्या करता है, मीन्स कि वो हमारी हर वैल्यू पे जा जाके उसको कंपेयर करता है। मीन्स तो फर्स्ट लूप अपना कब से कब तक चल रहा होगा, फर्स्ट लूप हमारा चलेगा एन टाइम्स, ठीक है। सेकेंड लूप हमारा कब तक चलेगा, एन टाइम्स, मीन्स नेस्टेड है तो मीन्स यहाँ पे जो हमारी इन दोनों लूप को देखो तो एन स्क्वायर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी तो हो गई है। फिर उसके बाद हमारे पास में एक लूप और आया, ठीक है, ये भी नेस्टेड है तो मीन्स ये भी एन टाइम्स चलेगा, तो हमारी टोटल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी निकलती है इस कोड की एन क्यूब करके, ठीक है। और अगर स्पेस की बात करते तो हमने लाइक इसके अंदर सिर्फ वेरिएबल्स को डिक्लेयर किया है, ठीक है। और तो मीन्स हमारी जो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी होगी कोड की वो हो रही होगी ओ वन करके, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा एक कोड। अगर अपन इसको बात करते कि लाइक जो हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है क्या हम इसको थोड़ा और रिड्यूस कर सकते हैं क्या, तो लाइक रिड्यूस कर सकते हैं क्या अपन इसको थोड़ा और कम कर सकते हैं क्या? हाँ जी कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं उस पर बात। तो अगर हम इस एग्जाम्पल को देखते हैं तो इस एग्जाम्पल में बेसिकली अपन कर क्या रहे होंगे, तो मींस हमारे पास में जो ये रो है, ठीक है, ये वाली रो, इस रो को अपने को किस में करना है, कंपेयर करना है, लाइक इस, इस रो को इस रो को फिर इन कॉलम के साथ कंपेयर करना है। तो क्या मैं ऐसा करता हूँ कि मैं एक डेटा स्ट्रक्चर बनाऊँ, ठीक है, इस डेटा स्ट्रक्चर के अंदर मैं लाइक इस टाइप की ये जो रो है मेरे पास में इसको मैं स्टोर करा दूँ, देन मैं इसको फिर लाइक कॉलम के साथ कॉलम का जो ये Array है इसको लेके मैं इसके साथ इसकी वैल्यू को लेके कंपेयर कर लूँ, ठीक है। तो ऐसा अपन कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं। तो लाइक उसको अपन करेंगे कैसे, तो फर्स्ट चीज़ ये है हमारे पास में Array होगा, ठीक है, और हमको क्या चाहिए कि ये Array कितनी बार हमारे पास में रो के फॉर्म में आया है। तो मीन्स हमारे पास में लाइक ये की हो गई हमारी और इस कितनी बार आया है वो वैल्यू हो जाएगी। तो उसके लिए मैं यूज़ क्या कर सकता हूँ, मैप का, ठीक है, मैप का यूज़ कर लेंगे। बट ये हमारा Array है और मेरे Array को अपन की की तरह यूज़ नहीं कर सकते। सो मैं इस Array को क्या कर सकता हूँ, मैं इस Array को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करता हूँ, ठीक है। मैंने इसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट किया, ठीक है। तो लाइक मेरा जो मैप का स्ट्रक्चर होने वाला है वो स्ट्रक्चर कैसा हो जाएगा, यहाँ पे तो मेरे पास में स्ट्रिंग हो गई, ठीक है। उसके अलावा मेरे पास में क्या हो जाएगा, लाइक इस जो इसकी ये कितनी बार आया उसकी फ्रीक्वेंसी, तो ठीक है, वो क्या होगा, मेरा इंटीजर बन जाएगा, ठीक है, इन टाइप का होगा, हो गया। तो मीन्स मैं हर रो को इस मैप के अंदर डाल दूं, उसके बाद मैं जाऊं इसके अंदर कॉलम्स को लेने, ठीक है। इस कॉलम को मैंने पिक किया, इस कॉलम को मैंने सिलेक्ट किया, फर्स्ट वाले कॉलम को, ठीक है। और इस कॉलम को मैं लाइक इसके अंदर चेक करूं कि ये कॉलम हमारे पास में एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता। अगर एग्जिस्ट करता है तो लाइक अगर एग्जिस्ट करता है तो मैं इसकी फ्रिक्वेंसी को चेक करता हूँ कि इसकी फ्रिक्वेंसी कितनी है। अगर ये दो बार आया है तो मीन्स जो मेरे पास जो आंसर चल रहा होगा उसका काउंट क्या हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा। अगर ये मेरे पास में वन बार आया है तो प्लस वन हो जाएगा। मीन्स हमारे पास में होगा क्या, हम फर्स्ट टाइम में लाइक सारी रोज़ को देखेंगे तो रोज़ को देखने में हमारे पास कितना टाइम लगेगा, हमारे पास में एन। उसके बाद हम देखेंगे रहे होंगे कॉलम्स को, तो मीन्स हमारे पास में जो टाइम लगने वाला होगा वो कितना हो जाएगा, एन। तो मीन्स हमारी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो एन क्यूब से कम होके एन स्क्वायर पे आ जाएगी, ठीक है। तो चलिए इसको भी इंप्लीमेंट करके देख लेते हैं। तो फर्स्ट में अपने को जिस कोड की रिक्वायरमेंट नहीं है उस कोड को अपन रिमूव कर देते हैं। तो लाइक मुझे इस फॉर लूप की ज़रूरत नहीं है तो मैं अभी के लिए इसको हटाता हूँ, ठीक है। तो जैसा अपन ने डिस्कस किया, अपने को क्या चाहिए, इसमें HashMap चाहिए, ठीक है। HashMap बना लेते हैं। तो ये अपना HashMap हो जाएगा स्ट्रिंग एंड इंटीजर टाइप का, ठीक है। इसको अपन नाम दे देते हैं map equal to new HashMap. और इसके अंदर अपने को क्या करना है, अपने को इसके अंदर डालनी है हमारी रोज को। तो अपन यहाँ पे एक फॉर लूप लगाते हैं, तो I N T रो, ये मेरा क्या होगा, Array टाइप का होगा, ठीक है। वो टू डी Array तो ये वन सिंगल Array हो जाएगा, ठीक है। और ये हमारा आ रहा होगा ग्रिड से, ठीक है। अब इसको अपन को क्या करना है, उसमें मैप में डालना है। तो मैप हमारा किस टाइप का, स्ट्रिंग टाइप का। तो फर्स्ट में अपन उसको क्या करते हैं कि स्ट्रिंग में कन्वर्ट करते हैं। तो इसको अपन बोल देते हैं कि रो स्ट्रिंग है मेरी, ठीक है। और इसको लाइक अपन एरेज डॉट टू स्ट्रिंग, ठीक है। तो ये मेरी जो रो होगी उसको ये स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है, कर दिया। अब उसके बाद अपन इसको क्या करते हैं कि मैप के अंदर ये रिपीटेड ऑर्डर में भी हो सकती है हमारे पास में, तो उसका भी ध्यान रखना। तो मैप डॉट पुट किसको, जो मेरे पास में रो स्ट्रिंग है उसको पुट करना है, ठीक है। अगर रिपीटेड ऑर्डर में तो मैप डॉट गेट और डिफ़ॉल्ट, ठीक है। अगर हमारे पास मैप के अंदर ऑलरेडी एग्जिस्ट करती होगी तो अपन उसकी वैल्यू को लेंगे, अगर नहीं करती होगी तो अपन यहाँ पे लाइक उसको एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे देते हैं, ठीक है। तो पहले तो अपने को देनी पड़ती है उसकी आईडी, जो भी अपन जिस वैल्यू को देख रहे हैं, तो हमारी रो स्ट्रिंग है, ठीक है। डिफ़ॉल्ट वैल्यू हो जाएगी ज़ीरो। मीन्स अगर हमारे पास में रो स्ट्रिंग पहले से एग्जिस्ट करती है तो उसकी पुरानी वैल्यू को लेके आएगा, अगर नहीं करती है तो वो उस ज़ीरो को लेके आएगा। तो अपन इसमें करवा देंगे वन का एडिशन, ठीक है, तो ये तो हो गया हमारे पास में रो का काउंट आ गया। अब इसके बाद हमको क्या चाहिए, हमको कॉलम्स चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे एक और फॉर लूप लगाया अपन ने, ठीक है, I N T I equal to zero, I tends to मेरा कहाँ तक जाएगा, एन तक जाएगा, और आई मेरा प्लस प्लस हो जाएगा, हो गया। उसके बाद में अपने पास एक और फॉर लूप अपन लगाएंगे यहाँ पे, क्योंकि हमको उसकी वैल्यूज़ भी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारे पास होने वाला है, ठीक है, I N T, इसको अपन ले लेते हैं, जे बोलते हैं, J equal to zero, J tends to मेरे पास एन और जे प्लस प्लस, ठीक है। तो ये हो गया, अपने को कॉलम को एग्जिस्ट करना है, ठीक है। तो अपन यहाँ पे एक नया Array बनाते हैं, तो I N T, इसको नाम अपन दे देते हैं कॉलम Array न्यू इंट, और साइज इसकी होने वाली एन, ठीक है। अब इसको अपने को क्या करना है, अपने को इसको फिल करवाना है, ठीक है। तो जो मेरा कॉलम Array है, ठीक है, उसका जो जे पॉइंट है उस पर क्या होगा, उस पर होगा लाइक जो मेरे पास ग्रिड है, ठीक है, ग्रिड का जे और आई, ठीक है। जो मेरे पास में कॉलम की वैल्यू आ जाएगी वो मेरे कॉलम Array में चला गया। Then अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं यहाँ पे चेक कर लूँगा कि लाइक मेरा जो आंसर है प्लस इक्वल टू किस में से, जो मेरे पास मैप डॉट गेट और डिफ़ॉल्ट, ठीक है, डिफ़ॉल्ट हो गया। अब इसके अंदर मैं चेक करूंगा क्या मेरे पास ये कॉलम Array है क्या नहीं है, ठीक है। अभी Array में उसको मुझे स्ट्रिंग में करना है, तो अपन ने पहले ऊपर किया वैसे ही करते हैं, एरेज डॉट टू स्ट्रिंग, ठीक है। इसके अंदर अपन पास कर देते हैं कॉलम Array को, ठीक है। अपन ने कॉलम Array पास कर दिया, हमारा जो इंटीजर वाला Array था वो स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो गया है। अगर हमारे पास में अगर वो वैल्यू है तो ये उसको गेट कर लेगा इसके थ्रू, अगर नहीं है इसके पास वैल्यू तो अपन यहाँ से देंगे ज़ीरो, ठीक है, और then ये इसको ऐड कर देगा। तो लाइक हमारा कोड कंप्लीट हो गया। एक बार इसको रन करके सिंटेक्स एरर देख लेते हैं, कहीं सिंटेक्स एरर तो नहीं किए, ठीक है। हमारे दोनों केस चल गए सक्सेसफुली। और यहाँ पे ये करने के बाद अपन ने रिटर्न स्टेटमेंट को पहले लिख रखा था तो सो अपन ने रिपीट नहीं किया। कर दो इसको सबमिट। तो हमारा ये कोड भी सबमिट हो चुका है। अगर हम इसमें भी टाइम एंड स्पेस को देखते तो हमारा लाइक यहाँ पे वेरिएबल्स डिक्लेयर किए हमने, यहाँ पे एक HashMap बनाया जो कि हमारा टाइम कंज्यूमिंग होगा, ठीक है। और उसके बाद हमने यहाँ पे लाइक एक फॉर लूप लगाया, ये हमारा फॉर लूप कितनी टाइम्स चलेगा, हमारा एन टाइम्स ये फॉर लूप चलेगा, ठीक है। उसके बाद हमारा ये दूसरा लूप आया तो ये एक बार एन टाइम्स, फिर उसके बाद हमारा ये अगेन एन टाइम्स। तो मीन्स ये वाला लूप हमारा कितनी बार चल रहा होगा, एन स्क्वायर टाइम्स, ऊपर वाला एन टाइम्स। तो मेरे पास जो टोटल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो क्या बन रही होगी इस कोड की, तो लाइक एन प्लस एन स्क्वायर। तो ठीक है, तो मैं इसके अंदर जो बड़ा वाला कौन सा है उसको रखता हूँ, तो मेरी जो टोटल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, एन स्क्वायर करके। अगर स्पेस की बात करते तो मेरे लिए ये ले रहा होगा एन स्पेस, क्योंकि मैं इसके अंदर सारी रोज़ को डाल रहा हूँ। कितनी रोज़ हो सकती है मेरे पास, एन रोज़ हो सकती है। उसके बाद अपन ने यहाँ पे एक और Array बनाया, ये कितना हमारा एन स्पेस ही लेगा ये, ठीक है, और ये हर बार सिर्फ इस लूप तक ही वर्क कर रहा है, ठीक है। तो मेरे पास जो स्पेस निकलेगा वो कितना होगा, वो एन होगा, ठीक है, ये मेरा स्पेस हो जाएगा, और मेरे पास जो टाइम होगा, टाइम हो जाएगा मेरे पास में एन स्क्वायर, ठीक है। तो गाइज़ ये थी हमारी आज की वीडियो, उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो साथ, तब तक के लिए बाय।